एपिसोड की शुरुआत होती है ये सोल्जर से जिसका नाम जेजुन रहता है। वो अपनी मॉम से झूठ बोल के ज़ोंबी से लड़ने जाता है। उसकी मॉम उसे मना भी करती है, बट एक सोल्जर अपनी ज़िम्मेदारी से पीछे नहीं हटता। कोई भी मुसीबत आती है तो हमारी रक्षा करने के लिए खुद सामने खड़ा हो जाता है। बेचारा ज़ोंबी से लड़ते टाइम उसे ज़ोंबी काट लेता है, फिर सब उसको बैग में बंद करके अलग कर देते हैं। फिर मिस्टर ली बताता है कि अगर बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो हमारी बॉडी का सेल इस वायरस से लड़ सकता है। वहाँ नमरा लीसो को बताती है कि उसे बस काटने का मन कर रहा था उस टाइम पे, बट वो अपना नाम सुन के रुक जाती है क्योंकि लीसो ने उसे हमेशा प्रेसिडेंट करके जो बुलाया था, उसका पहली बार नाम लिया था करके नमरा ज़ोंबी से बाहर आ जाती है। लीसो बोलता है कि मैं अगर तुम्हें नाम से बुलाता तो तुम समझ जाती कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, तुम कहाँ टॉप पर और मैं कहाँ पीछे। ये सुन के नमरा रिकॉर्डर में बोलती है कि लीसो आई लाइक यू और उसे किस करती है। उसके बाद लीसो की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। वहाँ इंजू टीचर के रूम में घुस के एक टीचर से मिलती है। उसे इतनी भूख लगी रहती है कि फिश टैंक से एक कच्चा मछली निकाल के खाती है। उसके टीचर को गड़बड़ लगता है तो वो उसे थर्मस से मारता है, जिससे उसकी मछली गिर जाती है। वो भड़क जाती है और उसे ये भी याद आता है कि इस टीचर को जब उसने बताई थी रैगिंग के बारे में, इसने कुछ नहीं किया था, तो अपना बदला ले लेती है उसको काट के। वहाँ नमरा को आवाज़ आती है, ज़ोंबी लोग ज़रा सी भी आवाज़ सुन लेते हैं। नमरा सबको बताती है कि कोई वॉमिटिंग कर रहा है एंड वो इंजू ही रहती है। फिर वो लोग बाहर जाने का फैसला करते हैं वो रिकॉर्डर की हेल्प से। वहाँ गी नाम जिंदा रहता है। फिर वो अपनी फ्रेंड से मिलता है जो उस पर हुक्म जा रहा था कि गाड़ी लेके आओ फिर अपन साथ में जाएंगे, और उसे मारता भी रहता है। गी नाम मना भी करता है तो उसे चिल्लाता है कि मैं हूँ, दिखता नहीं तुम्हारा बॉस हूँ। गी नाम भड़क जाता है और उसे गाड़ी से बाहर निकालता है। उसका हाथ मोड़ के बोलता है कि अब से मैं बॉस हूँ, इसलिए अपनी जान की भीख मांगो। वो मांगता भी है बट वो बोलता है कि मन नहीं कर रहा है मदद करने का, और उसका हाथ मोड़ के हड्डी निकाल देता है। फिर सारे ज़ोंबी आके उस पर हमला करते हैं। फिर मिरर में अपनी शक्ल देख के बोलता है कि चिंगसन तेरी आंख निकाल के ही रहूँगा। या ऑन जो सबको आइडिया देती है बेंच से लेके दीवार जैसा खड़ा करते हैं। फिर म्यूजिक ऑन करेंगे रिकॉर्डिंग में से तो सारे ज़ोंबी अंदर आ जाएंगे। फिर हम लोग पीछे वाले दरवाजे से टेरेस पे जाएंगे। फिर सब काम पे लग जाते हैं। ऑनजू लेसो को बोलती है कि हाथ अपना खोल सकते हो, बट वो बोलता है कि रहने देने। फिर वो बोलती है कि ऐसा करोगे तो कोई भी भरोसा नहीं करेगा नमरा पे। फिर वो खोल देती है। वहाँ कैप्टन पानी से निकल के पुलिस स्टेशन जाता है और अपनी जख्म की मरहम पट्टी करके गन लिए तैयार होके निकल जाता है।
यहाँ ट्रेनिंग रूम में ये लोग वो जख्मी लड़के को ले जाते हैं। हरी सामने से बैकअप देती है, बट बाहर निकलते ही वो टूट जाता है। तो वापिस अंदर चले जाते हैं। वो बोलता है कि मुझे छोड़ के चले जाओ, बट वो लोग नहीं जा पाते और उससे भी मजबूत बनाने की कोशिश करते हैं। वो बोलता है कि पता भी है मरना कैसा फील होता है। वो बोलती है पता है मुझे भी, वैसा ही फील होता है जब भी एग्ज़ाम देती हूँ। वहाँ रेस्टोरेंट में वो लोग हाथ पैर पे कार्डबोर्ड लगाते हैं कि ताकि ज़ोंबी काटे ना। फिर पुलिस वाला वो बच्ची को समझाने के लिए बोलता है कि मेरे बेटा भी तुम्हारी उम्र का है तो मैं मिलाऊंगा उससे। वो बोलती है मेरे पास पहले से बॉयफ्रेंड है, बेचारे का मुंह बन जाता है। फिर वो लोग जाते हैं, पीछे से ये सबको मारता है और डर के चिल्लाता रहता है। सारे ज़ोंबी वो लोग के पीछे भागते हैं। फिर सबको छोड़ के आगे जाते हैं तो वो लोग को लाइव वाला बंदा दिखता है जो घर के ऊपर था। पुलिस वाला उसकी मदद करना चाहता है बट पीछे वाला करने नहीं देता। तब भी पुलिस वाला जैसे ही जाता है उसे बचाने के लिए ये स्कूटी लेके भाग जाता है। यहाँ क्लास में ये लोग सब मिल के दीवार जैसा खड़ा करते हैं, फिर सब दूसरे साइड रहते हैं एंड दरवाज़ा खोलने चिंगसन और लीसो जाते हैं। लीसो उससे पूछते हैं कुछ हुआ है क्या गिनामा तुम्हारे बीच में, वो तुम्हें मारना चाहता है। वो बताता है कि मैंने उसे प्रिंसिपल को मारते हुए देख लिया हूँ, इसलिए मेरे पीछे पड़ा है। लीसो बोलता है गिना मर गया है ऊपर से गिर के, इसलिए टेंशन मत लो और मैं नमरा को पसंद करता हूँ, इसलिए ओंजो के साथ अच्छे से रहो। फिर लीसो दरवाज़ा खोल के दूसरी तरफ जाता है, फिर म्यूज़िक चालू कर देते हैं, सारे ज़ोंबी अंदर आने लगते हैं। फिर देसू चिल्ला चिल्ला के भी सारे ज़ोंबी को बुलाता है, गिनाम सुन के भी भागता है। आधे लोग टेबल सब रोक के रखते हैं एंड आधे लोग बाजा वाजा बजा के ज़ोंबी लोग को अंदर बुलाते हैं। वहाँ बेचारा जेजुन सोल्जर पे ये लोग टेस्टिंग करके देखना चाहते हैं कि कहीं कोई इलाज निकल सके, वो भी पोस्टमार्टम करके। फिर वो जाके पॉलिटिशियन को बोलता है कि भले पॉलिटिशियन हो, रूल सेम फॉलो होगा सबके लिए। फिर वो बोलती है कि एक हेलीकॉप्टर स्कूल में भेज दो, वहाँ के स्टूडेंट को ज़रूरत है, एक कैप्टन अकेले ही गया है। फिर कमांडर ऑर्डर देता है कि एक हेलीकॉप्टर स्कूल में भेज के स्टूडेंट को चेक करने। यहाँ क्लास में रास्ता साफ मिल जाता है तो सब लोग वहाँ से निकल जाते हैं एंड सारे ज़ोंबी वो पूरा गिरा के भागते हैं। यहाँ टेरेस पे ये लड़का देखता रहता है कि हेलीकॉप्टर आ रहा है एंड बाहर से आवाज़ भी आ रही होती है, बट वो डर के नहीं खोलता। फिर नीचे ज़ोंबी लोग आने लगते हैं एंड ये दोनों वो लोग से लड़ते हैं। फिर ये लोग बड़ा सा तिरपाल फेंकते हैं तो ज़ोंबी लोग उसमें उलझ जाते हैं। यहाँ सोल्जर लोग आके उस लड़के का टेम्परेचर चेक करते हैं और उससे पूछते और कोई है क्या, बट वो कमीना बोलता है कि कोई नहीं है। यहाँ तिरपाल हटा के गिनाम एंट्री करता है अपने हाथ में एक ज़ोंबी को लेके। उसे देख के चिंगसन पूरा डर जाता है एंड यही एपिसोड खत्म हो जाता है। क्या गिनाम अपनी ख्वाहिश पूरी कर पाएगा चिंगसन की आंख निकाल के? नेक्स्ट एपिसोड में ज़रूर देखें।
नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.